Hello beautiful people, welcome back. तो आज हम पढ़ने वाले हैं important features of Indus valley civilization. तो एक वीडियो में मैंने डाल रखी थी, उसमें मैंने इंट्रोडक्शन और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो थे indus valley civilization के वो मैंने आपको पढ़ाए। तो आज ये दूसरी वीडियो बनने वाली है इसकी। इसमें हम जो बाकी features हैं indus valley civilization के वन बाय वन करके अच्छे से इन डिटेल जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए वो हम पढ़ेंगे। बस आपको क्या करना है, पेन और पेपर लीजिए और ये नोट्स साथ में बनाइए, और अगर नहीं बना रहे हो तो मुझे Instagram पे मैसेज करो, यही नोट्स मिल जाएंगे, handwritten notes हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें से कुछ भी बाहर आपके नहीं पूछे जाने वाला, जो भी पूछा जाएगा इसी में से पूछा जाएगा। बस आप ये नोट्स रिवाइज करते रहो, पढ़ते रहो। चलिए जी, अदर features जो है indus valley civilization को, तो सबसे पहले हमें पढ़ना है town planning. जो town planning थी indus valley civilization की, भाई साहब वो गजब की थी। मतलब इमेजिन, आप ये पढ़ने के बाद ये इमेजिन करोगे कि आज हम कहाँ हैं और तब के लोग indus valley civilization के लोग कितने सिविलाइज्ड थे। तो इसीलिए तो इसको सिविलाइजेशन कहा गया, वहाँ के लोग सिविलाइज्ड थे। town planning क्या गजब की थी। तो पहला पॉइंट देखो, houses build in Indus valley civilization were well planned. जो मकान वहाँ पे बनाए जाते थे ना वो वेल प्लान्ड थे, ग्रिड सिस्टम हुआ करता था। ऐसे नहीं कि हमने एक जगह पे मकान बना लिया, दूसरा बंदा आके दूसरी जगह पे जहाँ पे उसकी मर्जी होगी, नहीं, ठीक है। ग्रिड पैटर्न जो आप साइड में देख रहे हैं ना फिगर, ग्रिड सिस्टम जो है ये फॉलो किया जाता था। एक मकान के साइड में दूसरा मकान बनता था, ठीक है। गली जो होती थी उसके लिए अलग से स्पेस रख दी जाती थी और गली के दूसरे साइड में दूसरी लाइन होती थी मकानों की, हाउसेज की, ठीक है। साइड में आप ये ग्रिड देख रहे हैं ना, ये ग्रिड सिस्टम फॉलो किया जाता था। Roads cut each other at 90 degree. और सड़कें कैसी होती थी, रोड्स जो वहाँ की थी वो एक दूसरे को 90 डिग्री पे कट करती थी, एल शेप्ड होती थी, ठीक है। ये आप नीचे देख सकते हैं, बिल्कुल इस तरह की रोड्स होती थी। Good quality burnt bricks were used for making houses. देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट, बर्न्ट ब्रिक्स का इस्तेमाल किया जाता था मकान बनाने के लिए। जो हाउसेस बनाते थे वो बर्न्ट ब्रिक्स, जो हम आज ईंटें इस्तेमाल करते हैं ना जला के पका के, वही ईंट्स, अच्छी क्वालिटी की ईंटें वो इस्तेमाल करते थे मकान बनाने के लिए। और और एक बात आपको यहाँ पे याद रखनी है कि जो वो वाल बनाते थे, दीवार बनाते थे, वो इंटरलॉकिंग पैटर्न फॉलो करती थी, जैसे आप फिगर में देख रहे हैं, ठीक है। एक दूसरे के साथ मतलब बंद होती थी, ये ईंटें बंद की जाती थी एक दूसरे के साथ। Houses two storey and one storey, मकान जैसे हम आज बनाते हैं दो मंजिला एक मंजिला, बिल्कुल वैसे ही आ, पहले भी हुआ करते हैं indus valley civilization में टू स्टोरी या वन स्टोरी बिल्डिंग्स हुआ करती थी। चलिए बढ़ते हैं आगे। No window was facing the street, privacy. Privacy इतनी स्ट्रांग थी, इतना ख्याल रखा जाता था प्राइवेसी का कि कोई खिड़की मकान की स्ट्रीट की तरफ नहीं हुआ करती थी, ठीक है। सड़क की तरफ कोई, जैसे आज हमें ये म्यूनसिपलिटी वाले कहते हैं ना कि छत को बाहर मत निकालो, रोड पे मत निकालो, तो वो पहले से वो सिस्टम था। प्राइवेसी पहले भी थी, इतनी स्ट्रांग थी कि कोई खिड़की स्ट्रीट की तरफ नहीं रखी जाती थी, ताकि गैर मर्द जो है या गैर औरतें जो हैं वो अंदर ना देखें। Okay, rooms were built along the courtyard. और रूम्स कैसे बनाए जाते थे? कोर्टयार्ड के अलांग बनाए जाते थे। जैसे आप नीचे देख रहे हैं ना, कोर्टयार्ड हुआ करता, कोर्टयार्ड कहते हैं सहन को, आँगन को, और उसके अलोंग, ठीक है, उसके जैसे वो कॉलोनी होती है ना, साइड्स में आप देख रहे हैं ये रूम्स तीनों साइड से होते हैं और एक मेन साइड होता है, वो एंट्री का साइड होता है और उसका भी बाहर से एक दरवाज़ा होता है। Is it clear? तो चलिए बढ़ते हैं आगे। There were lamp posts along the streets for street lamps. Lamp posts रखे गए थे स्ट्रीट्स में स्ट्रीट लैंप्स के लिए, जैसे हम आज लगाते हैं ना स्ट्रीट्स में स्ट्रीट लाइट्स, वैसे ही पहले भी स्ट्रीट लैंप्स हुआ करते थे, ठीक है। कोई लकड़ी वगैरह जला के रख देते थे ताकि रोशनी रहे स्ट्रीट में। ओके गाइस, तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि town planning क्या थी उन लोगों की। अब हम अगले फीचर की तरफ चलते हैं, drainage सिस्टम, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है indus valley civilization का। Drainage system was very impressive. वहाँ का जो drainage सिस्टम था, था वो बहुत ही इंप्रेसिव था, बहुत ही हैरान कुन था। Drains along the streets were covered by bricks और स्टोन स्लैब्स। देखिए जैसे आज हम ड्रेन्स को क्या करते हैं, पहले आज से पहले पाँच दस साल में ड्रेन्स को देखता देखा करता था वो खुली होती थी, ठीक है, उनमें गार्बेज डाल दिया गया होता था, कुत्ते उनमें मरे होते थे, बाकी चीज़ें। तो आजकल उनको कवर किया जा रहा है ऊपर से। पहले भी indus valley civilization में तब पच्चीस सौ बीसी में, ठीक है, क्या होता था, ड्रेन्स को कवर किया जाता था ऊपर से ब्रिक्स के साथ, सेरियों के साथ, ईंटों के साथ और स्टोन स्लैब्स के साथ, ठीक, कवर किया जाता था ताकि सैनिटेशन का प्रॉपर ख्याल रहे। Manholes were also kept at proper distances for easy cleaning. देखो कंसेप्ट क्या था, माइंड क्या था, मैन होल्स जो हम आज भी रखते हैं ना ड्रेन्स के अंदर, वो पहले भी रखे जाते थे। और ये क्यों रखे जाते हैं? ईजी क्लीनिंग के लिए, प्रॉपर डिस्टेंसेस पे, ताकि जब भी सफाई करनी होती है ड्रेन की तो यहाँ से हम कर सकते हैं। और drainage सिस्टम में ये भी आप याद रखें कि drainage सिस्टम ऐसा था, जो ड्रेन्स होती थी उनको स्लोप दी गई होती थी ताकि वो वाटर का जो फ्लो है वो बरकरार रहे और ड्रेन, ड्रेन जो है ब्लॉक ना हो, इसमें कचरा जो है जाम ना रहे। ये भी इंपॉर्टेंट फीचर आ जाता है drainage सिस्टम में। और drainage सिस्टम जो हाउसिंग का था वो भी लाजवाब था। हर एक हाउस के साथ आ, क्या था, जो ड्रेन थी, छोटी ड्रेन थी, वो मेन ड्रेन के साथ कनेक्ट होती थी। ये drainage सिस्टम था वहाँ का जो बहुत ही इंप्रेसिव था। Towns were divided into two parts. Towns को डिवाइड किया जाता था दो पार्ट्स के अंदर, ठीक है, एक अपर पार्ट था और लोअर पार्ट। अपर पार्ट को सिटाडेल भी कहा जाता था, ठीक है, ये हाइट पे होता था। और ये सिटाडेल जो थी या अपर पार्ट जो था ये किस लिए होता था? पब्लिक बिल्डिंग्स के लिए होता था, ग्रैनरीज के लिए होता था। ये ग्रैनरीज क्या होती हैं ये भी हम आगे पढ़ेंगे, ये फूड स्टोर करने के लिए बनाई जाती थी। और लोअर पार्ट जो था वो किस लिए होता था? पीपल यूज टू लिव, वहाँ पे लोग रहा करते थे, वहाँ पे लोग मकान बनाते थे। जो टाउन था वो डिवाइड किया जाता था दो पार्ट्स में, याद रखना आपको, upper part and lower part. Upper part को सिटाडेल कहा जाता था एंड लोअर पार्ट जो था वहाँ पे लोग रहते थे। और सिटाडेल पब्लिक बिल्डिंग्स और ग्रैनरीज वगैरह बनाने के लिए यूज़ होता था।
और इन सिटाडेल्स की फोर्टिफिकेशन की जाती थी, दीवारें लगाई जाती थी इर्द गिर्द, और ये अपर पार्ट पे होते थे ताकि इनकी नज़र रहे बाकी लोगों के ऊपर। Now another important feature is the great bath. The great bath ये एक टैंक हुआ करती थी, बहुत बड़ी टैंक थी और इसका नाम ग्रेट बाथ रखा गया था। A big public bath tank probably used for ritual bathing. ये एक बहुत बड़ी पब्लिक बाथ टैंक थी जो शायद कब इस्तेमाल होती थी, रिचुअल बाथिंग के लिए इस्तेमाल की जाती थी। जब भी कोई त्यौहार, कोई खास मौका होता था, कोई ओकेजन होता था, तो इसमें जाकर डुबकियाँ लगाते थे, स्नान करते थे, ठीक है। और ये ग्रेट बाथ जो है इसमें स्टेप्स हुआ करते थे, ठीक है, नीचे जाने के लिए स्टेप्स, जो मैंने फिगर बना रखी है ना नीचे देखिए आप, स्टेप्स हैं अंदर जाने के लिए। इसका साइज़ अक्सर पूछा जाता है एग्जाम्स में, इसका साइज़ जो है twelve into seven metre, twelve metre इसकी लेंथ और सेवन मीटर इसकी विड्थ है। It was made water tight by using bitumen and gypsum. तो देखिए आज हम प्लास्टर वगैरह करते हैं ना, वाटर टाइट बनाते हैं अपने टैंक्स वगैरह को, तो ये भी वाटर टाइट था, मतलब इसमें पानी लीक नहीं होता था। जिप्सम और बिटुमिन का इस्तेमाल करके ये वाटर टाइट बनाया गया था, मतलब अंदर से इसका प्लास्टर चढ़ाया गया था। There were also changing rooms attached to the great bath. और चेंजिंग रूम्स भी अटैच किए गए थे इस ग्रेट बाथ के साथ, ताकि जो लोग स्नान करेंगे उसके बाद जो कपड़े चेंज करेंगे या बाकी चीज़ें, तो उनके लिए अलग से रूम्स भी इसके साथ अटैच किए गए थे। Steps were made into the great bath, और स्टेप्स बनाए गए थे नीचे जाने के लिए, ठीक है, वो भी मैंने आपको बता दिया और दिखा भी दिया। Used water was drained out through the proper drainage system. तो देखिए जो यूज्ड वाटर था, जो पानी गंदा हो जाता था इसमें, तो उसको ड्रेन्ड आउट कर दिया जाता था, बाहर निकाल दिया जाता था, तो प्रॉपर drainage सिस्टम था वहाँ पे भी, और उसको रिफिल भी किया जाता था और फ्रेश वाटर इसमें डाला जाता था। Refill of water from adjacent well, adjacent side में एक वेल हुआ करता, कुआँ था, और उस कुएँ से इसको रिफिल किया जाता था, फ्रेश वाटर डाला जाता था और गंदा होने के बाद उसको ड्रेन आउट कर दिया जाता था प्रॉपर drainage सिस्टम के ज़रिए। Found at Mohenjodaro citadel mound. तो ये कहाँ पे पाया गया, ये ग्रेट बाथ कहाँ पे, ये एग्जाम में आता है, पूछा जाता है कि ग्रेट बाथ किस साइड से मिला है, तो ये मोहनजोदड़ो से मिला है, सिटाडेल माउंट से मिला है। ओके, तो आपको ये पॉइंट्स याद रख लेने हैं ग्रेट बाथ के, ये अक्सर एग्जाम में आ जाते हैं। Another important feature of Harappan civilization was Great Granary. The Great Granary measuring 45 into 15 meters. आ, ये भी आपको याद रखना है, इसकी जो मेजरमेंट है 45 लेंथ है इसकी और 15 मीटर इसकी विड्थ है। तो इतनी बड़ी साइज़ की ये ग्रेट ग्रैनरी थी, ठीक है। ये पाई गई है मोहनजोदारो, हड़प्पा और लोथल से, ठीक है। ये ग्रैनरीज जो होती थी ये स्टोर हाउसिंग इनको कहा जाता था। Granaries were used for storing food materials. ये फूड मटेरियल्स, ग्रेन्स वगैरह स्टोर करने के लिए ये भी सिटाडेल में बनाई जाती थी, जो अपर टाउन होता था या अपर पार्ट जो जिसको हम कहते हैं टाउन का, वहाँ पे बनाई जाती थी, ठीक है। बड़े बड़े स्टोर जैसे हम आज बनाते हैं ना स्टोर, उसमें हम ग्रेन स्टोर रखते हैं, वैसे ही ग्रैनरीज होती थी, बड़ी बड़ी ग्रैनरीज होती थी, वहाँ पे इन चीज़ों को रखा जाता था।
Found at Mohenjodaro, Harappa and Lothal. Harappa, लो, लोथल और मोहनजोदड़ो से ग्रेनरीज मिली हैं। तो गाइज ये कुछ इंपॉर्टेंट features थे। अभी हमें और भी features पढ़ने हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट पढ़ना है, अभी हमें एग्रीकल्चर है, ट्रेड एंड कॉमर्स है, ठीक है, रिलीजियस लाइफ है उनकी, disposal of the dead, education, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी तो हम इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगली वीडियो में बाकी सारे features को पढ़ेंगे और उसके बाद इंपॉर्टेंट साइट्स पढ़नी है थोड़ी बहुत, और उसके बाद डिक्लाइन कैसे होता है वो पढ़ना है, और इसके साथ indus valley civilization का चैप्टर जो है ये ख़त्म हो जाएगा, ये टॉपिक ख़त्म हो जाएगा। देखिए indus valley civilization ये थोड़ा सा लेंथी टॉपिक है, थोड़ा सा लंबा टॉपिक है ancient India में, और इसके बाद वैदिक पीरियड जो है वो थोड़ा सा लेंथी है बट ईजी है। मैं सारी चीज़ें आप लोगों के लिए आसान करके रखने वाला हूँ, बस आप सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Instagram पे भी फॉलो कीजिए और नोट्स को रिवाइज़ करते रहिए।